500 साल पहले फर्डिनांड मागेलान पहले यूरोपीय थे जो दक्षिण अमेरिका के दक्षिणी छोर पर पहुँचे थे। यहाँ की जलवायु बर्फीली है और ये मागेलानिक पेंगुइनों का घर भी है। पेंगुइनों को ये नाम इसी स्पेनी यात्री से मिला है। आंद्रेया राया रे यहाँ टिएरा डेल फुएगो में कुछ खोज करने आई हैं। वो अर्जेंटीना के Southern Centre for Scientific Research की जीव विज्ञानी हैं। आंद्रेया और उनकी टीम पेंगुइनों की सुदूर बस्ती में अक्सर आती है। ये सातवां मौका है।
Ahora en un ratito estamos por llegar a, a la colonia de Isla Martillo.
हम इस्ला मार्टिलो के रास्ते में हैं।
En esta colonia tenemos 5.000 parejas de pingüinos de Magallanes y alrededor de 47 parejas de pingüino papúa.
वहाँ पर मागेलानिक पेंगुइनों के करीब पाँच हज़ार जोड़े और गेंटू पेंगुइनों के पचास जोड़े रहते हैं।
Se consolidó más o menos en los años 70 la colonia y la venimos siguiendo desde fines de los 90 y vemos cómo la colonia fue creciendo en esta localidad.
पेंगुइनों की ये बस्ती यहाँ करीब 1970 के दशक से ही है, लेकिन हमने इसे 90 के दशक में देखना शुरू किया। इसके बाद से ये लगातार बढ़ती जा रही है।
आज समंदर शांत है। रिसर्चरों को जमीन पर अपना साजो सामान लाने में कोई दिक्कत नहीं हुई। ऐसा लगता है कि पेंगुइन भी इन मेहमानों से परेशान नहीं हैं। इस द्वीप पर कई प्रजातियाँ एक साथ रहती हैं। आंद्रेया रे को चिड़ियों पर इंसान के असर के बारे में उनकी खोज के लिए अवार्ड भी मिला है। मागेलानिक पेंगुइन अपने घोंसले के लिए बिल जमीन में खोदते हैं। इसी जगह पर वो अपने अंडे देती हैं और फिर बच्चों को बड़ा करती हैं। चिड़ियों के अस्तित्व पर इंसानी गतिविधियों का असर होता है। पानी के बढ़ते तापमान से समंदर की भोजन श्रृंखला बदल गई है। पेंगुइनों के लिए इसका मतलब है कि भोजन की खोज में उन्हें दूर जाना होगा। ऐसे में उन्हें बच्चों को लंबे समय के लिए अकेला छोड़ना पड़ेगा। ऐसी स्थिति में सीगल और दूसरे शिकारी जीवों से उनके लिए खतरा बढ़ जाता है।
El pingüino penacho amarillo es uno de los que está más gravemente afectado por el cambio climático, dado que consume presas muy pequeñas, larvas, y son las más susceptibles a los cambios de temperatura en el, en el mar.
सदर्न रॉक हॉपर पेंगुइन वो प्रजाति है जिस पर जलवायु परिवर्तन का सबसे ज्यादा असर हुआ है। ये बहुत छोटे जीवों का शिकार करते हैं, जैसे कि लार्वा। लार्वा पानी का तापमान बढ़ने के कारण खुद ही अति संवेदनशील अवस्था में है।
Están comiendo dieta de una menor calidad en términos de energía.
जाहिर है कि पेंगुइनों को तब भोजन के रूप में कम ऊर्जा मिलती है, इसका उनकी आबादी पर लंबे समय के लिए असर होता है।
Y esto a corto plazo no tiene efectos, pero sí es probable que tenga un efecto en la disminución de las poblaciones a largo plazo.
आंद्रेया रे और उनकी टीम पेंगुइनों के लिए ऑटोमेटिक मॉनिटरिंग सिस्टम लगा रही है। उन्होंने कुछ चिड़ियों में खास तरह के चिप लगाए हैं। एक सेंसर उनकी गतिविधियों को रिकॉर्ड करता है ताकि बस्ती के आसपास उनके रोजमर्रा के कामकाज का पता चल सके। पेंगुइन जमीन पर अक्सर बेबस नजर आते हैं। हालाँकि वो बेहतरीन गोताखोर और तैराक हैं। कुछ मागेलानिक पेंगुइन 4000 किलोमीटर लंबा रास्ता तय कर उरुग्वे और ब्राजील तक जा पहुँचे हैं।
Los pingüinos son centinelas del, del océano.
पेंगुइन समंदर के गार्जियन हैं। वो इस बात का भी पैमाना है कि समुद्री इकोसिस्टम कितना स्वस्थ है।
Rápidamente, estudiando la dieta, a dónde se van a alimentar, eh, estudiando el éxito reproductivo y las tendencias poblacionales, podemos saber cómo están estas poblaciones que dependen fuertemente de lo que le está pasando al océano.
उनके भोजन की मात्रा, उसे पाने के लिए कितनी दूर उन्हें जाना होता है और उनके प्रजनन की दर से हम ये जान जाते हैं कि समंदर पर निर्भर ये प्रजातियाँ किस हाल में हैं।
पेंगुइन तटों पर सहवास करने और बच्चे पालने आते हैं। यह उनके जीवन का बेहद संवेदनशील दौर होता है। इस पर बढ़ते प्रदूषण के कारण खतरा पैदा हो गया है।
Que transitan los mares llegan hasta
पेंगुइनों के बिल में प्लास्टिक का कचरा भरने लगा है और ये प्रमुख रूप से पास के शहर उशुआइगा से आता है।
el 90% de los nidos tienen plásticos. Se están encontrando microplásticos y fibras en los contenidos estomacales y en las heces.
नब्बे फ़ीसदी घोंसलों में प्लास्टिक का कचरा है। ये जीवों के पेट और उनके मल में भी है। समंदर की लहरें और हवा प्लास्टिक को ऐसी जगह पहुँचा रही हैं जो इंसान की गतिविधियों से बिल्कुल अछूती हैं।
El transporte de las corrientes y los vientos llevan los plásticos a lugares donde uno creería que la mano del hombre no llegó.
चार साल पहले उशुआई के निवासियों ने टीम बनाकर कचरे का सामना करने की ठानी। शहर के पूरे तटवर्ती इलाके के लिए ये एक धब्बा बन गया है। ये पहल मारिया मुरिएल ने की, जो प्रदूषण की हालत देखकर बहुत परेशान थी। ये कचरा यहाँ हवा और समुद्री लहरों के साथ आया।
Es una ciudad donde vas a ver muchos perros sueltos, lo que rompen la basura en busca de comida, entonces el residuo que dejaste eh, crees que va a ir al relleno sanitario y termina volando por la ciudad, más las aves que también pican y rompen la basura.
आप देखिए, आवारा कुत्ते खाने की तलाश में कचरे को इधर उधर फैला देते हैं। यह जाता तो लैंडफिल में है, लेकिन उसमें से बहुत सा हिस्सा शहर की सड़कों पर फैल जाता है। इसके बाद चिड़िया इसे उठाकर अपने घोंसलों में ले जाती है।
Hemos, nos hemos acostumbrado que podemos enterrar basura, que podemos dejar la basura, de hecho pasa que cuando se junta la nieve en el invierno se deja en la costa y se deja con basura mezclada, entonces eh, cuando se derrite la nieve la basura termina eh, yéndose al mar.
हमें कचरे को दबाने की आदत पड़ गई है। कई बार जब सर्दियों में बर्फ़ गिरी होती है तो कचरे को बीच पर ही छोड़ दिया जाता है। बाद में जब बर्फ़ पिघलती है तो यह कचरा समंदर में पहुँच जाता है।
कचरे को रोकने की पहल पेंगुइनों के लिए कुछ राहत लेकर आएगी, जो यहाँ दुनिया के आखिरी छोर कहे जाने वाले हिस्से में ज़िंदा रहने के लिए संघर्ष कर रहे हैं।